हाय गाइस, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Bsc 2nd year वालों के लिए Zoology का सेकंड पेपर है। 2021 के improvement Exam के लिए मोस्ट Important Question देखेंगे। साथ ही साथ जो बैक पेपर हो रहा है किस यूनिवर्सिटी में उनकी बात करने वाले हैं। बैक और इंप्रूवमेंट दोनों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये जो रिटन एग्जाम हो रहा है उसकी बात कर रहा हूँ। और जिन छात्रों के mcq क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुविकल्पी क्वेश्चन आ रहे हैं, उनकी पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, जाके डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। जाओ फटाक से टच करो और डाउनलोड कर लो। ठीक है, पीडीएफ को, पूरी पीडीएफ को अच्छे तरीके से पढ़ लेना है, बहुत अच्छे नंबर लाने वाले हो उसको याद करके। और जिन छात्रों के अलग अलग पेपर हो रहे हैं, पहला paper, second paper, third paper हो रहा है, ठीक है, ये तीनों एक साथ, जिसमें ऐसे MJPRU Rohilkhand university है उसमें तीनों एक साथ होंगे तो तीनों के एक साथ में डाल दूंगा Important Question, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिसका अलग हो रहा है तो वो इस वीडियो को जरूर देख ले। ठीक है, याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ बात करने वाले हैं ओरिएंटल परिमंडल क्या होता है, इसको आप याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ठीक है, और जातियों की उत्पत्ति किस प्रकार से होती है ये भी हम देखेंगे। उसके बाद में नीचे पहुंच जाते हैं। उसके बाद में ये क्वेश्चन आपसे बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि जो संयोजक कड़ियों का जो प्रमाण होते हैं उनमें जैविक विकास किस प्रकार से होता है, दीर्घ विकास, जैविक विकास, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है, ये आप याद करेंगे। और देखिए प्राणियों, देखो प्राणियों के भौगोलिक वितरण के बारे में याद कर लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। लैमार्कवाद की आलोचना, नव लैमार्कवाद क्या है, डार्विनवाद, डार्विनवाद को आलोचना, ये सब बहुत ज्यादा विकास है। जैव विकास का उत्परिवर्तन का सिद्धांत, ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। आप ये तो मुझे पता है कि आप नाइन्थ से पढ़ते चले आ रहे हैं, आठवीं नाइन्थ से पढ़ के चले आ रहे हैं लैमार्कवाद और डार्विनवाद को, तो ये आप छोड़ेंगे नहीं, मुझे पता है। उसके बाद में आता है पीतक के आधार पर अंडों। देखो पीतक का मतलब होता है जो अंडा, अंडे के अंदर जो पीला पीला होता है उसके आधार पर वर्गीकरण करना होता है अंडे का। ठीक है, ये बहुत ज्यादा विदलन के बारे में याद कर लेना। ठीक है, और संक्राणुजनन क्या होता है, ठीक है, इसको आप याद कर लेना। भ्रमण कला क्या होती है इसको देखिएगा। ठीक है, और देखिए याद रखना युग्म जनन क्या होता है, युग्मक जनन जिसे कहते हैं। युग्म जनन दो प्रकार के होते हैं, एक होता है संक्रु जनन, एक होता है संक्राणुजनन होता है, एक होता है अंडाणुजनन। ये दो प्रकार के होते हैं, दोनों आपको अच्छे तरीके से याद कर लेना है। ठीक है, देखो मैंने यहाँ देखो ये ये वाला पोजीशन को यहाँ देखो पहले बता रखा है, तो ये युग्म जनन जहाँ पढ़ लोगे उसके दोनों पोजीशन को आपको पढ़ लोगे अच्छे तरीके से। ठीक है, तो ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। और उसके बाद में आता है अग्नाशय, सॉरी जीवाश्म में क्या होता है, जीवाश्म का निर्माण के बारे में आप देखेंगे। ठीक है, और उसके बारे में और जीवन की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई है, ये क्वेश्चन आप देखेंगे। ठीक, ठीक है, तो जीवाश्म के बारे में देखेंगे, फॉसिल्स फॉर्मेशन के बारे में और ओरिजिनल लाइफ के बारे में देखेंगे। उसके बाद में आ जाता है आ, ये चीज, ठीक है। उसके बाद में हेक्कल के पुनर्वर्ती सिद्धांत के बारे में देखेंगे, ये क्वेश्चन आप टाइप करिए। निश्चेतन महत्व क्या होते हैं इसको देखिए। उसके बाद में आपको नीचे जाएंगे, मेढक के टैडपोल लार्वा का जो कालांतरण होता है उस प्रकार का तो ये देखेंगे आप, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मेढक के कालांतरण आपसे पूछ लेगा कि टैडपोल लार्वा होता है मेढक का, उसके बारे में बताओ, तो ये आप देखेंगे। उसके बाद में अंडों के प्रकार के बारे में मैं शायद ऊपर बता चुका हूँ, अंडे पीतक के आधार पर अंडे के प्रकार बताइए, वर्गीकरण कीजिए, वो वहीं ऊपर क्वेश्चन ये पूरा बन जाएगा। ठीक है, और देखिए जीन म्यूटेशन क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप पढ़ेंगे, ये आपकी लाइफ बदल देगा, सच बता रहा हूँ। ऐसे क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं, ये क्वेश्चन को आपको पढ़ के जाना है, रट के जाना है, इन क्वेश्चनों को जो बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। और देखिए अपरन्यास क्या होता है, इसको आप देखेंगे अपरन्यास को, ठीक है, ये याद रखिए। और उपार्जित लक्षणों की वंशागति के बारे में देखो, उपार्जित लक्षणों की वंशागति, ये क्वेश्चन है आपके मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये क्वेश्चन हमेशा रिपीट होता है, ठीक है, हमेशा ऐसे क्वेश्चन रिपीट होते हैं। जरायुग्म का निर्माण किसके प्रकार से होता है, इसको आप पढ़ के जाइए जरायुग्म के बारे में, ठीक है, बस इतना पढ़ के चले जाना, इससे कुछ बाहर और नहीं आने वाला है, देखो यहीं से, ठीक है। अब धारणा की समस्याएं छोड़ दो और ठीक है, इसको छोड़ दो, बस इतना ही क्वेश्चन आपको पढ़ लेना है, ठीक है। देखिए ओरिएंटल, देखिए ओरिएंटल परिमंडल तो आपने पढ़ लिया, और एक होता है ऑरिस्टियल परिमंडल, इसको भी पढ़ लेना, ठीक है। इन दोनों में से एक परिमंडल आपसे जरूर पूछ लेगा, ठीक है, एक जरूर पूछ लेगा, इसलिए आप अच्छी तरीके से इनको क्लियर करके जाइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। इसके थर्ड पेपर के लिए बहुत जल्दी आ रहे हैं लेके, और बाकी अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर देना इस वीडियो को, बाकी बी ए B S C के लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाल देंगे। Thank you.